बाण में में अलुद्ध्या तथा कत्थित मस्जिद गई अब 22 में तथा कत्थित ज्ञान व्याक्ति जाएगी आपको संगीधान पर विश्वास नहीं तो जिस पर विश्वास पाकिस्तान चले जाने अखुर भाई बीजेपी के पूर विधायक संगीत सोम ने ग्यानवापी मस्जिद को लेकर बेहद विवादास पत और भड़काव बयान दिया है सोसल मीडिया पर संगीत सोम का वीडियो खुब वाईरल हो रहा है संगीत सोम अपने भाज़ण में एक समुदाय को लल कारते वे साप कह रहे है कि उन्हें भूलना नहीं चाहिए कि जो 1992 में हुआ वह 22 में भी हो सकता है संगीत सोम को वाईरल वीडियो में साप कहते वे सुना जा सकता है कि उन्हें उस दिन समझ जाना चाहिए था कि जब वर्स 1992 में एक खंड़ा रूपी मस्जिद को ध्वस्त किया था समझ जाना चाहिए था कि देश की स्तरब जा रहा है समझ जाना चाहिए था कि कारसेवकर ने जिस मस्जिद को आज ध्वस्त किया है अब हिंदुस्तान इस तरह की एक भी मस्जिद छोड़ने नहीं जा रहा है भाई मैं दूटना चाहता हूँ अब लोगों से अगर बाल में मैं रिख्युक्त बाया में रामला जिद किर्पाल में बैटो थे और किर्पाल में बातय बैटे यह हम सेक्रों सालशे लड़ाई मर रहे थे लेकिन वो लड़ाई लड़ते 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 राम लड़ते पाल में बैठे रहे और एक दिन जब आया तो लोगों के सब्र का बांद तूट गया और जब लोगों के सब्र का बांद तूटा तो तथा कतित मस्जिद जो थी कहा गई सहाब ये वीडियो मिरट के ज्वालागर चौराय पर आयोजित महराणा प्रताप की जयनती समारों का है जहां पर संगीत सोम अपने पूरे जोसो खरोस में थे और संगीत सोम के भड़काओ बयान जारी रहे संगीत सोम के निसाने पर पूरे भासड के तौरान खास समुदाय रहा संगीत सोम ने साप कहा कि अगर कुछ लोग को यहां ज्यादा दिक्कत हो रही है तो वो पाकिस्तान चले जाए मैं आपको बताना चाहता हूँ के दरीवाल जी और आपको बताना चाहता हूँ वे शीजिए आप सुन लेना कान खोलके सुन लेना ना साहिन बाग बचेगा और ना बचेगा आपको बताना चाहता हूं कि ना क्या साहिन बाग बचेगा ना बचेगी या नगया की मस्ज़िद मैं प्रूचना चाहता हूं भाई आपको कानून पर विश्वास नहीं आपको कोट पर विश्वास नहीं यह पहली बार नहीं है जब संगीत सौ्म ने भलकाऊ भासर दिया हो और उस पर बावाल ना हुआ हो इस बार भी वहीं हो रहा है सोम का ये वीडियो सोसल मीडिया पर वायरल हो रहा है लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि क्या सोम के भड़काव भासर पर कोई कारवाई होगी?